हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एकदम अलग हटके नाश्ते की रेसिपी लेके आई हूँ। एकदम डिफरेंट तरीका है और घर के ही कुछ सामान से, बेसिक सामान से बन के रेडी हो जाता है। और यदि आप स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे तो आपका भी एकदम परफेक्ट बनेगा। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए मेज़रमेंट करना बहुत ज़रूरी है। तो मेज़र किस तरह से करना है, तो जैसे दो कटोरी आप चावल ले रहे हो तो दो कटोरी का आधा आपको चना दाल लेना है और चना दाल का आधा उड़द दाल लेना है। इन तीनों को रात भर भिगो के छोड़ दें या फिर दो से तीन घंटा भी भिगो के छोड़ेंगे तो अच्छी तरह से फूल जाएगा। तो अब क्या करना है, एक मिक्सी का जार लेना है। जार में दाल चावल दोनों को डाल देना है। उड़द दाल डालने से क्या होता है, इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है, इसलिए उड़द दाल तो ज़रूर से डालें। अब हमने सारे चावल को भी डाल दिया है, तो ढक्कन बंद करके पीस लेंगे। आप चाहें तो थोड़ा सा पानी डाल के भी पीस सकते हो। तो ये दाल और चावल अच्छी तरह से पीस गया है। पीसने के बाद इसका टेक्सचर कैसा है कि जैसे आप हाथ में लेंगे ना तो दाल तो जल्दी पीस जाता है, लेकिन चावल में थोड़ा सा दानेदार जैसा रह जाता है, जैसा सूजी रहता है ना वैसा ही, तो वैसा ही हमें चाहिए। तो हमने इसे एक बाउल में निकाल लिया है। तो इसका टेक्सचर देख सकते हैं, एकदम गाढ़ा रखना है, पतला तो बिल्कुल भी नहीं रखना है। यदि थोड़ा सा गाढ़ा रहेगा तो चलेगा, लेकिन पतला नहीं होना चाहिए। अब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे, मतलब इन चम्मच से एक से दो बार करके। अब क्या करेंगे, इसे कवर करके दो घंटे के लिए छोड़ देंगे। और यदि समय नहीं है तो आधा घंटा तो छोड़ना बनता है, आधा घंटा छोड़ना ही पड़ेगा। तो बस मैं आज यहाँ पे दो घंटे के लिए रख रही हूँ कवर करके। दूसरी तरफ क्या करेंगे, थोड़ा सा ले लेंगे अदरक, हरी मिर्ची और लहसुन। लहसुन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है इसमें, तो थोड़ा सा क्वांटिटी में लहसुन को ज़्यादा रखें। अब तीखा आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को पीस लेना है, तो हमने पीस लिया है, तो अब इसे हम साइड में रख देते हैं। तो दो घंटा हो गया है, कवर हटा लेते हैं और चेक कर लेते हैं। गर्मी का दिन है अभी, तो दो घंटा में अच्छी तरह से थोड़ा सा ये फर्मेंट हो जाता है, बहुत ज़्यादा नहीं होता है, हल्का सा सेट हो जाता है मीन्स। तो देखिए थोड़ा सा गाढ़ा भी हो गया है, चम्मच से जैसे ही मिक्स करेंगे वैसे थोड़ा सा इसका टेक्सचर गाढ़ा लगेगा। तो अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। तो सबसे पहले डाल देते हैं नमक अपने स्वाद के अनुसार, साथ में ही आधा चम्मच कच्चा जीरा डालेंगे। जीरा से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, इसीलिए जीरा ज़रूर से ही डालें। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, हल्का सा ही डालना है कि हल्का सा पीलापन लगे। और एक चौथाई चम्मच अजवाइन डालेंगे। और जो अदरक लहसुन मिर्ची को हमने पीस के रखा था उसे डाल देंगे। डाल के अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। पानी नहीं डालना है, बिना पानी का ही घोल रेडी कर लेना है, क्योंकि मैंने तो आपको पहले ही बताया कि घोल को गाढ़ा रखना है, पतला नहीं करना है, चीला जैसा घोल को नहीं रखना है। अब डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। जितनी अच्छी तरह से आप मिक्स करेंगे ना उतना अच्छा आपका ये रेसिपी बनेगा। तो देखिए पूरे अच्छे से मिक्स हो गया है। तो चलते हैं फिर अब नाश्ता बनाने की ओर। तो इस नाश्ते को बनाने का ट्रिक है, क्या है, पहले तेल को गर्म कर दीजिए और गैस का फ्लेम लो कर दीजिए। लो फ्लेम में इस तरह से एक ही जगह डालिए। देखिए तेल बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है, कम गर्म है, कम गर्म ही तेल रखना है। अब उसके बाद क्या करना है, इस तरह से स्पैचुला से इसके ऊपर तेल डालेंगे।
जैसे ही आप इसके ऊपर तेल डालेंगे वैसे ही ये पूरा अच्छी तरह से फूल जाएगा। इतना ज़्यादा फूल गया है कि ये अच्छे से पलट नहीं रहा है। तो ये एकदम मीन्स ख़ास बात है कि बहुत ही अच्छी तरह से आपका जब घोल बनेगा और आँच सही लगेगा तभी आपका ये परफेक्ट बनेगा। तो देखिए एकदम स्टेप बाय स्टेप आप फॉलो करेंगे तो सेम आपका भी इसी तरह से बनेगा। अब इसे अच्छी तरह से एकदम गोल्डन होने तक फ्राई करना है, क्रिस्पी होने तक। हल्का सा ऊपर का लेयर क्रिस्पी हो जाएगा। तो अब अच्छी तरह से दोनों साइड गोल्डन हो गया है तो अब इसे निकाल लेते हैं और दूसरा भी इसी तरह से फ्राई करेंगे। सेम तरीके से फिर तेल को हल्का सा ठंडा होने देंगे। जब हल्का सा ठंडा हो जाएगा या फिर गैस का फ्लेम लो कर देंगे। लो फ्लेम में इसे डालेंगे। जैसे ही आप डालेंगे वैसे ही इसके ऊपर फिर से तेल डालना होता है। तेल डालेंगे तभी अच्छी तरह से फूलेगा। तो देखिए ये भी अच्छी तरह से फूल गया, बहुत ज़्यादा नहीं फूला है तो कम भी नहीं फूला है, मीन्स अच्छा बन गया है। तो अब इसे भी अच्छी तरह से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। तो अब इसे भी निकाल लेते हैं और बाकी का भी सेम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो सारा नाश्ता तो बन के रेडी हो ही गया है। तो इस नाश्ते के साथ खाया जाता है आलू चना का सब्जी, जो झारखंड की बहुत ही फेमस रेसिपी है, जिसको धुसका कहते हैं। खाने में टेस्टी लगता है और बनाना भी इजी है, तो आप इस रेसिपी को आसानी से बना सकते हो। मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितना ज़्यादा जालीदार बना है, पूरा अंदर तक जाली बना हुआ है। तो जाली बनने का मतलब है कि बहुत ही अच्छी तरह से बना है, एकदम परफेक्ट बना है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।